Hello friends, welcome back to my channel. और आज के वीडियो के अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पर डिस्कशन करने वाले हैं कि पूरा दिन मार्केट के अंदर, बाजार के अंदर हुआ क्या, करेक्ट। तो अगर आप मार्केट के पार्टिसिपेंट हैं और आप ट्रेडर हैं खास करके, तो एक मार्केट की डेटा एनालिसिस आपको एक बहुत अच्छे डिसीजन की तरफ ले सकती है, करेक्ट। तो अगर हमें मार्केट के अंदर एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो दो चीज़ों का खास ध्यान रखना। एक कि आपको जो प्राइस एक्शन का चार्ट है वो रीड करना आना चाहिए। दूसरा कि जो मार्केट में जो आज हुआ क्या, पूरे दिन मार्केट के अंदर लोगों ने क्या करा, ठीक है, ये खबर आपको मार्केट के डेटा से मिलती है। और ये जो आप सामने एक्सेल शीट देख रहे हो मेरा, ये सारा डेटा मैंने एनएसई की वेबसाइट से निकाला है, ठीक है। पहले समझते हैं कि कहाँ पर आपको ये डेटा मिलता है, राइट। तो हम लोग एनएसई इंडिया की वेबसाइट पर चले गए और यहाँ पे आपको मार्केट डाटा पे क्लिक करना है। मार्केट डाटा पे क्लिक करके आपको यहाँ पे आना है get market data daily market report, वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको कैपिटल मार्केट, डेरिवेटिव और डेट मार्केट, ये तीन सेगमेंट मिलेंगे। और हमको डेरिवेटिव मार्केट में जाकर क्लिक करना है तो यहाँ पे आपको अलग-अलग तरह की रिपोर्ट्स आ जाएंगी, करेक्ट। तो अभी हमारे को कौन सी रिपोर्ट हमारे काम की है, तो आप देख रहे हो कि आज 6 जनवरी 2022 की ये रिपोर्ट है और ऑलमोस्ट मार्केट ख़त्म होने के बाद 6-7 बजे के आसपास आपको ये रिपोर्ट मिल सकती है। कभी-कभी डेटा लेट भी अपलोड होता है, ठीक है। अब ये डेटा निकाल के उसको हम लोगों ने एक्सेल पे एनालाइज किया है। अब वो डेटा है कहाँ पे, वो डेटा है आपका F N O participant wise open interest, F N O participant wise open interest. अब इसको समझते हैं ध्यान से, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप चीज़ों को बारीकी से समझेंगे तो आपका डिसीजन गलत नहीं होगा। फ्यूचर एंड ऑप्शन के सेगमेंट के अंदर जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनका ओपन इंटरेस्ट यानी कि किन्होंने क्या पोजीशन बनाई, लॉन्ग किया है या बाय किया है या शॉर्ट किया है या सेल किया है, ठीक है। तो ये डेटा आपको यहाँ से निकल के, अब इसको हम लोग क्या करते हैं कि इसको एक्सेल में जाके इसको कंपाइल कर लेते हैं। अब कंपाइल करके यहाँ पर जो सिचुएशन आती है वो आपको एक मार्केट के व्यू बताती है, ठीक है। अब इसको समझते हैं यहाँ पर कि मैंने ये डेटा को कैसे एनालाइज किया। तो पॉइंट बाय पॉइंट समझाऊंगा आपको। और एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो पे लाइक नहीं करते और कमेंट नहीं करते तो मुझे पता नहीं चलता कि आप लोगों को क्या से मैं और बेटर डेटा प्रोवाइड करूं और किस तरह से आपको इम्प्रूव कर सकूं अपने चैनल को। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पर आप कमेंट ज़रूर करना। और अगर आपको लैंग्वेज का इशू आ रहा है तो मैं एक वीडियो आपकी इंग्लिश की अलग से बनाऊंगा, तो वो भी आप मेरे को लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपने मेरा अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों को एक सिंप्लीफाइड प्राइस एक्शन का आ, जो एनालिसिस है वो मैं बताऊं। साथ ही ये जो एक्सेल शीट होती है ये मैं आपको एंड ऑफ the day मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं अपने चैनल के ऊपर इसको पोस्ट कर दूं। तो बहुत सारे लोगों ने मेरे को ये रिक्वेस्ट करी कि सर इसको आप एनालाइज कैसे करते हैं, तो अब इसको हम चलते हैं शीट के ऊपर। ओके, तो देखो मार्केट में पार्टिसिपेंट्स कौन-कौन है, मार्केट में कौन-कौन प्लेयर्स हैं। क्लाइंट का मतलब है कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, रिटेल ट्रेडर्स हैं, DII, FII आप जानते ही हैं। और प्रो का मतलब होता है कि जो प्रोप्राइटरी ब्रोकर्स होते हैं, जो एनएसई के ब्रोकर भी हैं और वो खुद ट्रेडिंग भी करते हैं, करेक्ट। तो वो भी एक एक्सपर्ट होते हैं, मार्केट को ज़्यादा समझते हैं, तो उनकी ट्रेडिंग का डेटा भी अलग होता है, करेक्ट। अब देखो मार्केट में अंदर आपको एक तो इंडेक्स फ्यूचर्स मिलते हैं। इंडेक्स फ्यूचर्स का मतलब है कि बैंक निफ्टी और निफ्टी, राइट। स्टॉक फ्यूचर्स का मतलब है कि आपको स्टॉक के फ्यूचर्स हैं, स्टॉक किसी ने फ्यूचर को लॉन्ग किया है या किसी ने फ्यूचर को शॉर्ट किया है, राइट। और आपको ऑप्शन का डेटा मिलता है जिसके अंदर आपको कुछ लोगों ने कॉल बाय की होगी या कुछ लोगों ने कॉल शॉर्ट करी है, राइट। कॉल शॉर्ट करने का मतलब कि उन्होंने कॉल को सेल करा है, राइट। तो ये जो ऑप्शन का डेटा होता है इसको अगर आप ध्यान से समझोगे और अगर आप ऑप्शन के बेसिक्स को समझते हो तो आपको ये चीज़ जल्दी समझ में आ जाएगी। तो एक चीज़ मान के चलते हैं कि जो हम कॉल बायर है उसका व्यू होता है कि मार्केट बुलिश है और जो पुट बायर है उसका व्यू होता है कि मार्केट बेरिश है, राइट। तो अब इसको हम समझते हैं सेगमेंट वाइज। अब सेगमेंट कौन-कौन से हैं? इंडेक्स फ्यूचर का एक सेगमेंट है, आप देख सकते हो यहाँ पर इंडेक्स फ्यूचर का सेगमेंट है। अब इंडेक्स फ्यूचर के सेगमेंट के अंदर 5 जनवरी 2022 को क्या हुआ, ठीक है, जो क्लाइंट्स हैं उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर को लॉन्ग किया, जो क्लाइंट्स हैं उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर को लॉन्ग किया, यानी कि इंडेक्स फ्यूचर को लेकर उन्होंने बाइंग करी है, ठीक है। और जो one lakh seventy nine thousand one hundred and five जो है, ये जो रिटेलर्स हैं इन्होंने हमारे इंडेक्स को शॉर्ट किया। इंडेक्स को शॉर्ट करने का मतलब कि वो बेरिश हैं। तो अब इसका नेट डिफरेंस यानी कि लॉन्ग माइनस शॉर्ट, तो आप देखो कि यहाँ पर जो रिटेलर्स हैं इन्होंने शॉर्ट करा है। तो जब हम बोले कि रिटेलर्स ने शॉर्ट करा है तो फिर इसका व्यू क्या बनेगा? तो रिटेलर्स ने जब शॉर्ट करा है इसका मतलब कि वो जो है वो बेरिश है, ठीक है। अब देखो ये जो डेटा है इसका जो व्यू बनता है कि इंडेक्स को लेकर रिटेलर्स जो है वो बेरिश है। अब आप देखो कि ये तो 5 तारीख को हुआ, ठीक है। अब छह तारीख को क्या हुआ, राइट? ये आज हमारा छह तारीख थी, तो छह तारीख को आप देख सकते हो कि जो हमारे रिटेलर्स हैं उन्होंने इंडेक्स को लॉन्ग किया one lakh seventy two thousand three ninety four और one lakh fifty five thousand four twenty two पे इंडेक्स को शॉर्ट किया, यानी कि आज रिटेलर्स बुलिश हैं, उन्होंने लॉन्ग पोजीशन बनाई है, सोलह हज़ार नाइन सेवेंटी टू कॉन्ट्रैक्ट की लॉन्ग पोजीशन बनाई है, जबकि वो कल जो थे वो बेरिश थे, राइट? ठीक है, पाँच तारीख को रिटेलर्स जो हैं वो बेरिश थे, लेकिन छह तारीख को जो हमारे रिटेलर्स हैं वो बुलिश हो गए, राइट? तो इसका मतलब है कि रिटेलर्स ने जो उनका नेट चेंज हुआ, यानी कि जो बीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट कल उन्होंने माइनस करे थे और आज उन्होंने सोलह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट बाय करे हैं, तो इसका मतलब कि सैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार के आसपास के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो उन्होंने आज और लिए, ठीक है, minus twenty thousand plus seventeen thousand, तो you get approximately plus thirty thousand, correct, thirty seven thousand. तो इसका मतलब ये हुआ कि कल जो रिटेलर्स बेरिश थे वो आज बुलिश हो गए। और आपने देखा कि आज मार्केट गैप डाउन हुआ था और गैप डाउन होने के बाद आपने मार्केट को देखा कि दो बजे के बाद में बहुत अच्छी रैली आई और निफ्टी बैंक निफ्टी जो है वो काफ़ी ऊपर निकल गए, ठीक है। तो इंडेक्स फ्यूचर्स को लेकर जो हमारे क्लाइंट हैं वो बुलिश है, तो यहाँ पे आप इनकी समरी देखते हो, ठीक है। तो इसी तरह से आप डेटा DII का भी देख सकते हो इंडेक्स फ्यूचर्स में, FII का भी देख सकते हो और प्रोप्राइटर्स का भी देख सकते हो, और इसकी जो पूरी समरी जो है वो यहाँ पे बनी हुई है, करेक्ट। अब आप ये जो देख रहे हो पावर ऑफ टीए, ये मेरा चैनल का नाम है, आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो कंक्लूजन क्या बनता है? कंक्लूजन ये बनता है कि जो हमारा इंडेक्स है निफ्टी और बैंक निफ्टी में जो रिटेलर्स हैं, राइट, जो रिटेलर्स हैं वो बुलिश हैं, राइट। और जो स्टॉक फ्यूचर्स हैं, अभी स्टॉक फ्यूचर का डेटा नीचे है, ये स्टॉक फ्यूचर है, ठीक है। अब स्टॉक फ्यूचर को लेकर आप ऐसा करके मान के चलते हैं कि चलो FII की सिचुएशन देखते हैं कि FII जो है वो स्टॉक्स में क्या कर रहे हैं। तो FII ने जो है हमारे स्टॉक्स हैं उन्होंने पाँच जनवरी को लॉन्ग करे थे nine lakh eight forty nine contracts, ठीक है, यानी कि उन्होंने स्टॉक फ्यूचर बाय करे हैं। और पाँच जनवरी को उन्होंने seven lakh twenty three thousand six fifty six contract short करे। तो इसका मतलब कि वो लोग कल की डेट में स्टॉक्स को लेकर बुलिश थे क्योंकि उन्होंने लॉन्ग पोजीशन बनाई है। लॉन्ग पोजीशन बनाने का मतलब कि वो बुलिश थे। अब वो आज क्या थे? तो आज आप देख रहे हो कि नेट जो है वो पॉजिटिव है, यानी कि वो आज भी जो है वो बुलिश है, राइट। तो अब आप देखो कि कल वो one lakh seventy seven thousand one ninety three contract से बुलिश थे और आज जो है वो one lakh fifty four thousand six thirty four contract बनाए, यानी कि उन्होंने कल के मुकाबले आज अपनी पोजीशन को लाइट करा है। उन्होंने पोजीशन लॉन्ग पोजीशन को एग्जिट किया है, लॉन्ग पोजीशन को उन्होंने एग्जिट करा है, यानी कि वो स्टॉक फ्यूचर्स को लेकर बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं है, वो बेरिश है। तो हमारा व्यू यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये बेरिश है, करेक्ट। अब इसका कंक्लूजन आपको यहाँ पर मिलता है, ये जो आप देख रहे हो पार्टिसिपेंट्स और इसके अंदर जो FII की जो सिचुएशन दिख रही है वो यहाँ बता रही है कि FII हमारे स्टॉक्स को लेकर बेरिश है, राइट, ओके। तो इस तरह से आप हर पार्टिसिपेंट की सिचुएशन को समझ सकते हो, ठीक है। अब कंक्लूजन कैसे निकालेंगे वो आपको यहाँ वाले जो कॉलम्स हैं इनमें मिलेगा, ठीक है। ये जो आपके जो कॉलम्स हैं यहाँ पर इनमें आपको कंक्लूजन मिलेगा। अब ये कंक्लूजन को एनालाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अब देखो आप देख रहे हो कि क्लाइंट जो है हमारे जो रिटेलर्स हैं वो चार सेगमेंट में से तीन सेगमेंट में बुलिश है, ठीक है। तो ओवरऑल ये बुलिश है, राइट। और हमारे जो FII हैं ये चार में से तीन सेगमेंट में बेरिश है, राइट। अब देखो मार्केट में जो बड़ी, बड़े प्लेयर्स हैं, ठीक है, बड़ी मछली कौन है, तो FII हमारे बड़े फिश बिग प्लेयर्स हैं, तो वो मार्केट को ड्राइव करते हैं, वो मार्केट को चलाते हैं। तो FII जो है वो मार्केट को लेकर बेरिश है, करेक्ट। और जो रिटेलर्स हैं वो मार्केट को लेकर बुलिश है। और आमतौर पर ऐसा देखा गया है कि रिटेलर्स और FII जो है वो उल्टी डायरेक्शन में चलते हैं, ठीक है। तो यही एक कारण हो सकता है कि रिटेलर्स जो हैं वो 95% रिटेलर्स जो हैं वो नुकसान में होते हैं, उसका कारण यही होता है, ठीक है। तो अब आप देखो कि DII जो है, अब आप DII की सिचुएशन देखोगे तो DII जो है वो बुलिश है, ठीक है, लेकिन उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा पोजीशन नहीं बनाई है। आप उनके ओपन इंटरेस्ट देखोगे तो बहुत ज़्यादा वो बुलिश नहीं है, तो उनको ऐसा लग रहा है कि शायद मार्केट यहाँ से करेक्ट हो सकती है। तो FII और DII market को लेकर बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं है। इनफैक्ट आप कह सकते हो कि FII बहुत बेरिश है और DII जो है वो वेट एंड ऑब्जर्व वाली सिचुएशन पर है कि उन्हें लगता है कि मार्केट यहाँ से नीचे निकलेगी, ठीक है। अब आप मार्केट का प्राइस एक्शन देखते हो तो आपने देखा कि चार दिन मार्केट में अच्छी खासी रैली आई और हमारी क्लोजिंग आज काफ़ी अच्छी क्लोजिंग हुई है। तो एक अच्छी रैली के बाद में एक करेक्शन बहुत नेचुरल बनता है, ठीक है। तो मार्केट को, आपको मार्केट को जज नहीं करना, मार्केट आपको खुद बताएगी कि कहाँ जाना है, ठीक है। एक व्यू बना के आप मार्केट में आते हो तो उससे क्या होता है कि जब मार्केट आपके डायरेक्शन से ऑपोजिट जाती है तो आप अपने आप को उस डायरेक्शन में ढाल नहीं पाते। तो एक अच्छे ट्रेडर की यही कैपेबिलिटी होती है कि वो अपने ट्रेंड के साथ चले और अपने आप को फ्लेक्सिबल बनाए। और खास करके इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए अगर उनको लगता है कि उनका व्यू गलत जा रहा है तो आप उस पोजीशन को एग्जिट करके दूसरी पोजीशन को देखें। और ये चीज़ें करने के लिए आपको मार्केट का पूरा प्राइस एक्शन का और डेटा का नॉलेज होना चाहिए, करेक्ट। तो प्राइस एक्शन के अंदर जो भी चीज़ मार्केट में हो रही है वो उसमें रिफ्लेक्ट करती है और ख़ास करके आप वॉल्यूम्स के ऊपर ध्यान देंगे तो प्राइस चार्ट को जितना अच्छे से ऑब्जर्व करोगे तो I am very sure कि आप लोगों का कभी भी व्यू गलत नहीं जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये डेटा अगर आपको रियली में वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करके शेयर करना और मुझे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना ताकि आपको ये डेटा आपको वहाँ पे मिले। Thank you friend and have a nice day.